हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका easy to healthy kitchen में। आज हम लोग कच्चे आम की जेली बनाएंगे जो बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं इसे बनाने के लिए क्या लगेगा। तो सबसे पहले तो आम लिया है मैंने यहाँ पे, जो 500 ग्राम है, हाफ के जी आम है जिसे मैं छीली हूँ। और अब मैं इसे ग्रेटर की हेल्प से कद्दूकस कर लूँगी। तो friends, मेरी वीडियो को आप पूरा देखें और अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। तो मैं देखिए इस तरह से ग्रेट कर लूँगी, सारे आम को कद्दूकस कर लूँगी। तो देखिए मैंने यहाँ पे सारा कद्दूकस कर लिया है और मैंने पैन को गर्म होने के लिए इंडक्शन पे रख दिया है और पैन भी गर्म हो चुका है और सारे आम को मैं पैन में डाल दूँगी। फ्लेम बिल्कुल लो रखना है यहाँ पे। और मैं यहाँ पे हाफ इंच दालचीनी का टुकड़ा ऐड कर रही हूँ और एक चम्मच सौंफ जिसे मैं कूट कर डालूँगी। तो ये बच्चों को बहुत पसंद आता है। और मैंने इसे ग्रेट करने के बाद ये आम करीब साढ़े तीन सौ ग्राम के करीब में बचा होगा गुठलियाँ निकलने के बाद। और उतना ही इसमें चीनी मिला देना है, बिल्कुल बराबर मात्रा में रखना है, जितना आम रहेगा उतना ही चीनी डालेंगे। और अगर ज़्यादा आम खट्टे हैं तो चीनी की मात्रा बढ़ा दें और इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है, ये धीरे धीरे खुद ही मेल्ट हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने सौंफ को कूट लिया है और अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी और इसे चलाते हुए मेल्ट होने देंगे। चीनी जब तक पिघल ना जाए तब तक इसे चलाते हुए मेल्ट करना है, नहीं तो ये चिपक सकता है नीचे। तो देखिए ये बिल्कुल मेल्ट हो चुका है और अब इसे ढककर लो फ्लेम पे पाँच से सात मिनट तक पकने देंगे। तो ये देखिए बिल्कुल पक चुका है और कलर भी चेंज हो गया है। तो friends, ये बच्चों को बहुत पसंद आता है, पराठे के साथ, पूड़ी के साथ और ब्रेड के साथ। आप इसे बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं, बहुत पसंद के साथ बच्चे खाएंगे। तो देखिए मैं यहाँ पे दालचीनी का टुकड़ा निकाल दूँगी और अब मैं यहाँ पे ग्रीन फूड कलर ऐड करने वाली हूँ, जिससे कलर बहुत अच्छा आएगा। बच-, बच्चों को कलरफुल चीज़ें बहुत पसंद आती हैं और अगर कलर है तो आप डालें, नहीं तो नेचुरल कलर भी इसकी अच्छी ही होती है। तो देखिए मैं यहाँ पे कलर डाल चुकी हूँ और अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी। तो देखिए ग्रीन कलर बहुत अच्छा आया है, देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है। और अब मैं यहाँ पे थोड़े से मैंगो एसेंस डालूँगी, दो से तीन ड्रॉप मैं मैंगो एसेंस डालूँगी, जिससे क्या होगा कि इसकी फ्लेवर और भी बढ़ जाएगी। तो friends, इसे पानी में नहीं पकाना है, बिल्कुल पानी एकदम नहीं डालना है, बिना पानी के ही इसे पकाना है। और साल भर ये बहुत अच्छे से टिक जाता है फ्रिज में रखकर, ख़राब नहीं होता। तो ये देखिए मैं यहाँ पे एसेंस डाल चुकी हूँ और अब इसे भी मिक्स कर लूँगी अच्छे से।
और इसे ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है, थोड़ा पतला रखना है क्योंकि ठंडा होने के बाद ये जमता है। तो फिर देखिए बिल्कुल रेडी है जेली, तो ट्राई कीजिए। Thank you, bye bye.